Vivo X70 Pro Plus जिसे Xiaomi Mi 11 Ultra से टक कर देने के लिए मार्किट में उतार गया है तो इसके बोक्स में हमें क्या-क्या मिलता है और इसकी कैमरा क्वालिटी कैसी है? जानेंगे इस वीडियो में हेलो गाइस Vivo X70 Pro के बारे में तो आप सब जानते ही होंगे अगर नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि एक फ्लैक्शिफ फोन है जिसे की Vivo बताना चाहता है कि वो भी फ्लैक्शिफ स्मार्टफोन की कैटेगरी में स्टेंड करता है तो फटा-फट से बिना देर की है इस स्मार्टफोन की अन्बोक्सिंग देखते हैं तो पहले बात तो ही है कि इसके बोक्स का डिजाइन टोटली क्रियेटिव है और फोन का डिजाइन तो उससे भी ज़्यादा अमेजिंग है साथ में आपको 50 वार्ट का चार्जर मिलेगा और टाइप-C केबल और वीवो एरबॉड्स भी मिलते हैं जो कि काफी इंप्रेसिव बात है इस स्मार्टफोन की लोक्स एंडिजाइन की बात करें तो फोन को इस तरह बनाया गया कि दिखने में ही प्रीमियम एन फ्लैक्शिप केटेगरी का स्मार्टफोन लगे डिस्पले में आपको 6.78 इंच की बिग और ब्राइट सैंसंग E5 एमुलेट डिस्पले मिलती है यानि इसकी डिस्पले की क्वाल्टी इतनी अच्छी है कि आप इसको आउटडोर में सनलाइट में भी बहुत अराम से यूज़ कर पाएं और ये पुझासर इस स्मार्टफोन की बैटरी को भी बहुत ही अच्छे से मैनेज करता है ये स्मार्टफोन 4500 mAh की बैटरी के साथ आता है और साथ में 55 वोट का फ्लेश चार्जर मिलता है और 50 वोट की ये वारलेस चार्जिंग को स्पोर्ट करता है और इतना ही नहीं ये 10 वोट की रिवर्स चार्जिंग को भी स्पोर्ट करता है मतलब आप इस स्मार्टफोन से अपने दूसरे डिवाइस को भी बहुत अराम से चार्ज कर पाएंगे इस से वीवो ने इतना तो साफ कर दिया कि उन्होंने इस स्मार्टफोन को कैमरा फ्लैक्शिप परपस के लिए बनाया है और इसकी कैमरा क्वाल्टी इतनी अच्छी है कि इसको आप डिरेक्ट आइफोन 12 प्रो से कमपेर कर सकते हैं और आपको ज्यादा नहीं थोड़े बहुत ही चेंजिस दिखेंगे आइफोन 12 प्रो की फोटो एड़ वीवो एक्स 70 प्रो की फोटो क्वाल्टी में बहुत ही अच्छे से ये नैच्रॉली करर को कैप्चर करता है ये स्मार्टफोन और इसकी सबसे इंप्रेसिव बात वीडियो क्वालिटी के मामले में कुछ जगे पर ये आइफोन 12 प्रो से भी बैटर है खब खब से उल्ड़र एदाने करने लिगाने का जाने कहता है